Hello everyone, welcome to competition career point. मैं आज आप लोगों के लिए Jharkhand pgt hindi paper 2 से Test series 2 का आज मैं प्रैक्टिस करवाने वाला हूं। अब आप लोग खुद से टेस्ट देने हैं और खुद से एनालिसिस करने हैं कि कौन सा टॉपिक आपके लिए वीक है, कौन सा टॉपिक स्ट्रॉन्ग है। और सभी लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर रिप्लाई करें कि 150 में आप कितने प्रश्न सही कर रहे हैं और सारे प्रश्नों का आपको माने कि जवाब देने हैं। इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए आप जितना भी प्रश्न को सही कीजिए वो आपके लिए बेनिफिट होगा। अगर जिसका 130 प्लस, अगर इस Test series 2 में अगर 130 प्लस अगर स्कोर कर पा रहे हैं तो आपका तैयारी बहुत हद तक ठीक है, फिर भी और मेहनत करने की ज़रूरत है। आ, अगर इसी टेस्ट को अगर pdf, pdf फॉर्म में टेस्ट देना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, 7004501486 इस, इस नंबर पर व्हाट्सएप करने हैं और बोलने हैं कि सर मुझे pdf से टेस्ट देना है। तो इसका मिनिमम प्राइस रखा गया दस रुपीज। हर टेस्ट का, ईच एंड एवरी टेस्ट का टेन टेन रुपीज आपको पे करना पड़ेगा, तभी आप ये टेस्ट ले सकते हैं। और माने कि आपको टाइम बचाना है तो pdf से ही टेस्ट दीजिए, अदरवाइज आपके पास यूट्यूब पर ये टेस्ट बिल्कुल फ्री है। जब तक, अ, टेस्ट चलेगा यूट्यूब पर सारे फ्री ही रहेंगे। अ, और जितना भी किसी प्रकार का नोट्स चाहते हैं, pdf चाहते हैं, तो आप इसी 7004501486 पर ही कांटेक्ट कीजिए, सर मुझे इस, इस टॉपिक का नोट्स लेना है या टॉ-, टोटल टॉपिक का या इंडिविजुअल खंड का, कैसे भी मैसेज कीजिए आप, लेकिन करिएगा, आपको मिल जाएगा। सारे पेड pdf रहेंगे। शुरुआत करते हैं। इससे पहले मैंने टेस्ट वन, आ, मैंने टेस्ट वन आपके लिए बनाया था, उसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया है, बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। और यहां से हम लोग शुरुआत करते हैं टेस्ट 2 का। मानक देवनागरी वर्णमाला भारत के शिक्षा मंत्रालय के द्वारा कब प्रभावित की गई थी? तो देखिए मैं विकल्प नहीं पढ़ूंगा, आप लोग विकल्प खुद से पढ़ के अपना मैंने 150 लिख लीजिए और उसमें ए बी सी जो भी लिखना होगा उस टाइप का को मेंशन कर लीजिएगा। तो यहां से विकल्प आपका बी हो जाएगा 1966 ईस्वी। नेक्स्ट है देवनागरी लिपि और हिंदी वर्तनी मानकीकरण उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में किसने प्रकाशित किया था? तो यहां पर आपके पास चार विकल्प हैं। चार विकल्प में से आपका विकल्प आपका जो होगा विकल्प क सही हो जाएगा, केंद्रीय हिंदी निदेशालय। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे जरूर।
थ्री नंबर, झारखंड में सबसे ज्यादा बोलने वाली क्षेत्रीय भाषा कौन सी है? संथाली, बांग्ला, मुंडारी, हिंदी। तो आप लोग सही जवाब दे रहे होंगे विकल्प ए संथाली। नेक्स्ट है, झारखंड के मुंडा भाषा परिवार में निम्न से कौन सी भाषा शामिल है? कोरवा, खड़िया, पहाड़िया, खोरठा। तो यहां से बिल्कुल विकल्प बी हो जाएगा खड़िया। नेक्स्ट है, सदरी, अंगिका और नागपुरी भाषाएं जो झारखंड में बोली जाती है वह किस भाषा परिवार से संबंधित है? तो मुंडारी भाषाएं, इंडो आर्यन भाषाएं, द्रविड़ भाषाएं, मुंडा भाषाएं। तो यहां से विकल्प बी हो जाएगा इंडो आर्यन भाषा। अवहट्ट में अपभ्रंश की सभी ध्वनियों का अतिरिक्त आई और औ की संधि से बने शब्दों की कौन सी ध्वनियां निकलती है? आपके पास चार विकल्प दिए हुए यहां पर, तो आप लोग देख लिए होंगे। यहां से विकल्प आपका एक सही है, ए और ओ। नेक्स्ट है, अपभ्रंश का भवभूति किसे कहा जाता है? तो यहां से आपका जो विकल्प देखिए चार विकल्प यहां पर भी दिए हुए हैं, तो विकल्प आपका देखिए यहां से बी सही हो जाएगा, पुष्पदंत। महावीर प्रसाद द्विवेदी को किस वर्ष सरस्वती पत्रिका के संपादक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यहां से आपका जो विकल्प होगा बी हो जाएगा 1903 ईस्वी। नेक्स्ट है, फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी विभाग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो यहां पर भी आपके पास चार विकल्प दिए हुए हैं, इसमें से विकल्प आपका जो होगा विकल्प ए होगा गिलक्राइस्ट, विकल्प ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आद-, आधुनिक हिंदी साहित्य में राजा द्वय के नाम से विख्यात दो रचनाकार हैं। तो यहां से आपका विकल्प स सही हो जाएगा, राजा लक्ष्मण सिंह और राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। नेक्स्ट है, हिंदी साहित्य के मध्यकाल में ब्रज भाषा का साहित्यिक भाषा के रूप में विकास इस कारण हुआ था। आपके पास देखिए यहां पर भी चार विकल्प दिए हुए हैं।
तो आप लोग देख लिए होंगे, यहां से आपका विकल्प जो है सी बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट है, लोरकहा या चंदायन में विशेष रूप से प्रयोग हुआ है। बानी और उलटबांसी, दोहा और चौपाई, कवित्व और घन घनाक्षरी और रोला और कुंडलियां। तो यहां से विकल्प आपका बी सही जवाब होगा, दोहा और चौपाई का। नेक्स्ट है, बंबई हिंदी विद्यापीठ जो कि बंबई में स्थित है की स्थापना कब हुई थी? तो यहां से आपका विकल्प बी सही जवाब हो जाएगा, 1938 ईस्वी। नेक्स्ट है, किसका कथन है कि कोई भी देश तब तक उन्नति नहीं कर सकता जब तक कि इसका कोई एक राष्ट्रभाषा ना हो? तो यहां पर भी ये जो कथन है ये बिल्कुल आप लोग जानते होंगे कि महात्मा गांधी जी का कथन है। नेक्स्ट है फिफ्टीन नंबर, प्रथम राजभाषा आयोग की स्थापना कब की गई थी? देखिए यहां पर मैंने इस प्रकार का प्रश्न लिया हूं कि मैंने कि डेट के साथ लिया हूं कि आप लोग को कंफ्यूजन ना हो, तो आप लोग बिल्कुल जान जाओगे 1955 आप लोग को याद होगा, तो बिल्कुल आप लोग ये 7 जून 1955, लेकिन यही ऑप्शन था सात जून, सात जून, सात जून 1955 और आता फिर आता आठ जून, आठ जून 1955, तब यहां पर आपका कंफ्यूजन ज्यादा होता है, इसलिए इस डेट को भी बिल्कुल याद रखिए, 7 जून 1955 ईस्वी। निम्नलिखित में से केंद्रीय सरकार के कार्यालयों का अनुपयुक्त विभाजन है, माने कि इसमें से तीन, तीन उपयुक्त हैं, एक अनुपयुक्त है। तो यहां से देखिए क वर्ग क्षेत्र, ख वर्ग के क्षेत्र, ग वर्ग के क्षेत्र, घ वर्ग क्षेत्र। तो देखिए जब भी आप लोग पढ़े होंगे तो ये तीनों यहां पर बिलोंग करता होगा, लेकिन घ नहीं आता है, इसलिए विकल्प आपका यही घ यानी कि विकल्प डी सही जवाब हो जाएगा। राजभाषा विभाग किस मंत्रालय के अधीन है? तो यहां से जो विकल्प आपका जो सही होने वाला है विकल्प बी गृह मंत्रालय। नेक्स्ट है, हिंदी भाषा की किस रूप का प्रयोग किया जाता है? तो यहां से आपका विकल्प ग हो जाएगा, मानक भाषा। नेक्स्ट है, मानक हिंदी का विकास किस बोली से हुई है या हुआ है? ब्रजभाषा, अवधी, उर्दू, खड़ी बोली। तो विकल्प आपका यहां से देखिए घ सही होगा, खड़ी बोली।
नेक्स्ट है, पहाड़ी इलाके में इनमें से कौन सी भाषा बोली जाती है? छत्तीसगढ़ी, गढ़वाली, कुमाऊनी, कुमाऊनी, मेवाती, मारवाड़ी, कनौजी। तो यहाँ से जो विकल्प होगा बी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, पश्चिमी हिंदी का उद्भव अपभ्रंश के किस रूप से हुआ है? अर्धमागधी, महाराष्ट्री, मागधी, शौरसेनी। तो यहां से विकल्प आपका डी सही सही जवाब होगा, शौरसेनी। नेक्स्ट है, प्रयोजन मूलक हिंदी को कहते हैं। तो यहां से देखिए आपका बिल्कुल ए होगा व्यवहारिक हिंदी। नेक्स्ट है, डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के अनुसार प्रयोजन मूलक हिंदी के कितने रूप होते हैं? तीन होते हैं, चार होते हैं, पांच प्रकार के होते हैं, सात प्रकार के होते हैं। तो यहां से बिल्कुल विकल्प सी होगा, सात प्रकार के। नेक्स्ट है, विज्ञान, तकनीक, विधि, संचार एवं अन्य गतिविधियों में प्रयुक्त होने वाली भाषा को क्या कहते हैं? तकनीकी हिंदी, वैज्ञानिक हिंदी, प्रयोजन मूलक हिंदी, शैक्षणिक हिंदी। तो यहां से विकल्प आपका सी सही हो जाएगा, प्रयोजन मूलक हिंदी। नेक्स्ट है, ज्ञान ज्ञान विज्ञान के तत्वों को व्यक्त करने वाली विशेष शब्दावली को क्या कहते हैं? तो यहां से आपके चार विकल्प में से विकल्प आपका डी सही जवाब होगा, पारिभाषिक शब्दावली। निम्नलिखित में से देवनागरी लिपि की विशेषता नहीं है। यहां पर भी आपके पास चार विकल्प दिए हुए हैं, तो यहां से आपका ये जो विकल्प जो थ्री जो दिया हुआ है, मात्राओं के प्रयोग में एकरूपता, ये देवनागरी लिपि की विशेषता नहीं है। तो विकल्प आपका यहां से थ्री सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से असत्य कथन कौन सा है? यहां से आपका विकल्प बी जो है बिल्कुल यहां पर असत्य कथन है। बाकी यहां पर देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इतिहास ग्रंथ उन्नीस सौ उनतीस से प्रकाशित हुआ, बिल्कुल सही है। और यहां पर भी सही है, ये भी सही है। तो बिल्कुल आप लोग बी यहां पर आप लोग टिक कर रहे होंगे। नेक्स्ट है, हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास के लेखक कौन है? यहां से भी चार विकल्प दिए हुए हैं, तो यहां से आपका जो विकल्प होने वाला है सही बी विकल्प होगा, डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त। नेक्स्ट है 28 नंबर, असंगत बताना आपको, गायब होता हुआ देश रणेंद्र, माने कि इधर पुस्तक का नाम, बुक का नाम, इधर उनके लेखक हैं। मरंग घोड़ा नीलकंठ हुआ महुआ माझी, अरण्य अधिकार महाश्वेता देवी, ग्लोबल गांव के देवता राधा कृष्ण। तो यहां पर से चार विकल्प में से आपका विकल्प डी जो है सही जवाब होने वाला है, क्योंकि यही असंगत है, क्योंकि ग्लोबल गांव के देवता इनको भी लिखे हैं कौन? रणेंद्र जी।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से झारखंड की रचनाकार कौन नहीं है? राधाकृष्ण, श्रवण कुमार गोस्वामी, तुहिन सिन्हा, ठाकुर जगमोहन सिंह। तो आप लोग सही जवाब दे रहे होंगे, ये यहाँ पर तीनों झारखंड संबंधित है रचनाकार, लेकिन ठाकुर जगमोहन सिंह ये जो हैं झारखंड से संबंधित नहीं है। तीसरे नंबर प्रश्न जो है, आदमी नाटक के नाटककार कौन है? तो यहाँ पर जो विकल्प दिए हुए राधा कृष्ण, सत्यनारायण शर्मा, रामदीन पांडे, द्वारका प्रसाद। तो यहाँ से बिल्कुल आप लोग द्वारका प्रसाद को सही जवाब दे रहे होंगे, विकल्प डी सही जवाब हो जाएगा। इकतीसवें नंबर प्रश्न जो है, हिंदी में हिंदी में लोक जागरण की अवधारणा किस आलोचक की है? तो यहां पर आपके जो विकल्प सही जो होने वाले हैं, विकल्प ए रामविलास शर्मा। नेक्स्ट है, प्राचीन भारत के भाषा परिवार और हिंदी किस आलोचक का ग्रंथ है? रामविलास शर्मा, धीरेन्द्र शर्मा, रामकुमार वर्मा, शिव कुमार मिश्र। तो विकल्प यहां से भी इसका भी आपका ए सही जवाब होगा। नेक्स्ट है, आलोचक के मुख से किस आलोचक के व्याख्यानों का संकलन है? तो यहां से आपका विकल्प सी होगा, नामवर सिंह। नेक्स्ट है, रस आखेटक के रचनाकार हैं। तो यहां से आपका बिल्कुल विकल्प सी होगा सही जवाब, कुबेर नाथ राय। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित लेखकों में से किसने अपने व्यंग्य लेखन विकलांग श्रद्धा का दौर के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त किया था? पंडित माखनलाल चतुर्वेदी, राहत इंदौरी, हरिशंकर परसाई, मैथिली शरण गुप्त। तो यहां से विकल्प आपका सी सही जवाब होगा, हरिशंकर परसाई। पैंतीसवें नंबर प्रश्न जो है, शेक्सपियर के सभी नाटकों का हिंदी अनुवाद किसने किया है? तो विकल्प बी हो जाएगा, लाला सीताराम।
किस प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार ने शेक्सपियर के 12 नाटकों का हिंदी भाषा में अनुवाद किया है? महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, रांगेय राघव, मनु भंडारी। तो विकल्प यहां से सी सही जवाब होगा, रांगेय राघव। नेक्स्ट है, हिंदी का पहला प्रतीकधर्मी नाटक है। तो यहां से बिल्कुल विकल्प ए सही जवाब होगा, कामना। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा उपन्यास वर्ग संघर्ष की भावना पर आधारित नहीं है? मसाल, गंगा मैया, नागफेनी का देश, गुनाहों का देवता। तो यहां से विकल्प आपका दस सही जवाब, दस सही जवाब हो जाएगा, गुनाहों का देवता। नेक्स्ट है, धर्मवीर भारती का उपन्यास सूरज का सातवां घोड़ा किस श्रेणी में रखा जाता है? तो यहां से विकल्प बी होगा, प्रयोगशील। चालीसवें नंबर प्रश्न जो है, अयज्ञ के किस उपन्यास की प्रशंसा प्रकाशमान पुच्छल तारा कहकर की गई है? शेखर एक जीवनी, नदी के द्वीप, अपने अपने अजनबी, बिनु भगत। तो यहां से विकल्प आपका ए सही जवाब होगा, शेखर एक जीवनी। कब जाऊं किसकी कहानी है? तो यहां से बिल्कुल विकल्प बी सही जवाब होगा, आर एस त्रिपाठी। नेक्स्ट है, अरुण और मधुलिका किस कहानी के पात्र हैं? विकल्प डी सही जवाब होगा, पुरस्कार। नेक्स्ट है, गैंग्रीन ग्रेनग्रीन कहानी का अन्य नाम है? विकल्प बी रोज। नेक्स्ट है, इनमें से किस कवि का संबंध तीसरा सप्तक से है? सक्सेना जी, रघुवीर सहाय, स्वदेश भारती, गिरजा कुमार माथुर। तो बिल्कुल यहां से ए सही जवाब होगा, सक्सेना जी। नेक्स्ट है, स्वामी अग्रदास का संबंधित किस भक्ति शाखा से है? विकल्प स हो जाएगा, सी हो जाएगा, राम भक्ति शाखा। नेक्स्ट है, पद्मावत में कुल कितने खंड हैं? विकल्प बी हो जाएगा संतावन।
सिंह अवलोकन किसकी आत्मकथा है? विकल्प डी यशपाल। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना आत्मकथा नहीं है? झूठन, झूठन, अपनी खबर, हाथ से, पथ के साथी। यहां पर विकल्प डी हो जाएंगे पथ के साथी। नेक्स्ट है, साये में धूप गजल संग्रह किस रचनाकार का है? रघुवर सहाय, दुष्यंत कुमार, नरेश मेहता, धर्मवीर भारती। तो विकल्प यहां से बी हो जाएगा दुष्यंत कुमार। पचासवें नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कवि का संबंध नवगीत विधा से नहीं है? विकल्प बी होगा गिरधर राठी। नेक्स्ट है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध द्वारा लिखित काव्य ग्रंथ है। विकल्प स माने कि सी चौखे चोपड़े। नेक्स्ट है, आत्मजय किसकी रचना है? केदारनाथ, अशोक वाजपेयी, कुंवर नारायण, ज्ञानेंद्र पति। विकल्प सी हो जाएगा कुंवर नारायण। जयशंकर प्रसाद का आरंभिक उपनाम क्या था? मधुप, रसिक, कलाधार, रंजन। तो यहां से विकल्प सी होगा कलाधार। किस छायावादी रचनाकार की रचनाओं में भावनात्मक रहस्यवाद के दर्शन होते हैं? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रानंद पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा। तो यहां से विकल्प डी हो जाएगा महादेवी वर्मा। बादल राग कविता कितने खंडों में प्रकाशित हुई है? विकल्प डी आपका सही जवाब होगा छह। प्रगतिवाद में किस विचारधारा का उदय माना जाता है? मार्क्सवादी, छायावादी, प्रयोगवादी, जनवादी। विकल्प आपका ए सही जवाब होगा मार्क्सवादी। प्रगतिशील लेखक संघ किस स्तर की संस्था है? अंतर्राष्ट्रीय, राज्य स्तरीय, राष्ट्रीय, हिंदी भाषी, प्रांतीय। विकल्प आपका बी होगा अंतर्राष्ट्रीय। नेक्स्ट है, किसकी कविता में छायावाद, प्रगतिवाद और प्रयोगवाद तीनों लक्षण पाए जाते हैं? शमशेर बहादुर सिंह, भवानी प्रसाद मिश्र, धर्मवीर भारती, नरेश मेहता। तो यहां से विकल्प आपका ए सही जवाब होगा शमशेर बहादुर सिंह। इनमें से कौन सा संस्मरणात्मक ग्रंथ कृष्ण सोबती द्वारा रचित है?
विकल्प आपका ए सही जवाब होगा, हम हसमत। महादेवी वर्मा की किस कृति में जीव जंतुओं और पशु पक्षियों से संबंधित संस्मरण है? विकल्प आपका डी से जवाब होगा, मेरा परिवार। तुलसी की विलक्षण प्रतिभा इस बात में है, उन्होंने भक्त और रचनाकार की भूमिकाओं का एक साथ सफल निर्वाह किया है। भक्त मूलतः देवी शक्ति के किसी स्वरूप में आस्था रखता है, जबकि रचनाकार अपनी आस्तिकता नास्तिकता के बाद एक मूलतः यही किया धर्मनिरपेक्ष कर्म में प्रवृत्त होता है। तुलसीदास के विषय में उपर्युक्त कथन किस साहित्यकार का है? विकल्प आपके पास है। विकल्प आपका ए होगा रामस्वरूप चतुर्वेदी। यह सूचित करने की आवश्यकता नहीं है कि न तो सूर की अवधि पर अधिकार था न जायसी का ब्रजभाषा पर। यह कथन किसका है? विकल्प थ्री हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल। रीति काल के कवि कौन से नहीं है इसमें? तो यहां से विकल्प डी होगा नामदेव। नेक्स्ट है तंत्रीनाथ कवित्व रस सरस राग रति संग रंग पंक्ति के रचयिता कौन है यहां पर? बिल्कुल विकल्प चार होंगे बिहारी। हिंदी काव्य में बारह मासा बारह मासा वर्णन सबसे पहले कहां मिलता है? तो यहां से विकल्प आपका थ्री होगा बिसलदेव रासो। आदिकाल को प्रारंभिक काल नाम किसने दिया है? डॉक्टर ग्रियर्सन, मिश्र बंधु, महावीर प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो यहां से विकल्प आपका टू सही हो जाएगा मिश्र बंधु। हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम क्या है? विकल्प सी उदंत मॉडर्न। हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? पृथ्वीराज रासो, पद्मावत, रामचरितमानस, बिहारी सतसई। तो यहां से विकल्प आपका एक सही हो जाएगा पृथ्वीराज रासो।
हिंदी साहित्य में किसकी अपनी एक समृद्ध परंपरा रही है? नाटक, व्यंग, कहानी, लघु कथा। तो यहां से विकल्प डी होगा लघु कथा। नेक्स्ट है, हिंदी के प्रथम गद्यकार हैं। विकल्प बी लल्लूलाल। धनी कौन होता है इसका कोई विचार नहीं करता, वह जो अपने कौशल से दूसरों को बेवकूफ बना सकता है। उपयुक्त संवाद गोदान में किन पात्रों के मध्य हुआ है? विकल्प बी गोविंदी और मेहता। नेक्स्ट है, होरी का पूरा नाम क्या है? होरीदास, होरीलाल, होरीराम, होरी। विकल्प आपका यहां से सी सही जवाब होगा होरीराम। संपत्ति और सहृदयता में बैर है। हम भी दान देते हैं, धर्म करते हैं, लेकिन जानते हो क्यों? केवल अपने बराबर वालों को नीचा दिखाने के लिए। हमारा दान और धर्म कोरा अहंकार है, विशुद्ध अहंकार कथन है। किससे ये जो कथन है, कौन किससे कह रहा है? तो यहां से आपका जो विकल्प होगा राय साहब जो बोलते हैं होरी से, विकल्प बी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से गोदान उपन्यास में वर्णित गांव कौन कौन सी है? तो यहां पर सेमरी, गंगोली, बेलारी और मेरीगंज, चार यहां पर गांव के नाम दिए हैं। तो आप लोग सही विकल्प यहां कर लीजिए। यहां पर आप लोग, तो यहां पर आपका जो विकल्प होगा ख होगा, बेलारी और सेमरी। नेक्स्ट है, गोदान उपन्यास के संदर्भ में सही नहीं है। प्रेमचंद ने गोदान को संक्रमण की पीड़ा का दस्तावेज बताया है। विकल्प बी जो है, गांव की कथा और शहर की कथा साथ साथ चलती है, फिर भी दोनों कथाओं में समानताओं और संतुलन पाया जाता है। यह उपन्यास समस्या प्रधान है। उपन्यास में महाजनी सभ्यता का समर्थन हुआ है। यहाँ पर आपको असत्य ढूंढना है तो यहाँ पर आपका विकल्प डी सही जवाब हो जाएगा, ये गलत है कथन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस स्त्री पात्र को कविता लिखने का शौक था? मालती, मिसेस खन्ना, सरोज, वर्दा। तो यहां से विकल्प बी हो जाएगा मिसेज खन्ना। डॉक्टर प्रशांत किस आरोप में गिरफ्तार कर लिया जाता है? यहां से आपका विकल्प स हो जाएगा, कम्युनिस्ट होने के आरोप में।
ग्राम औसनी भारत माता के आंचल को मैला आंचल कहा है, किसने कहा है? निर्मल वर्मा ने, रेणु ने, रामचंद्र शुक्ल ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो यहां से विकल्प आपका बी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, मैला आंचल के संदर्भ में असत्य कथन है। इसमें पूर्णिया जिले के मेरीगंज गांव को केंद्र बनाया गया है। यह गांव तेराहट स्टेशन से सात कोस पूरब स्थित है। गांव के पश्चिम कमला नदी की धारा बहती है। मैला आंचल का प्रकाशन उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। तो ये आपका विकल्प यहां पर गलत है, यहां पर होना चाहिए था पूर्वी होना चाहिए था। विकल्प स सही हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से मैला आंचल उपन्यास के पात्र हैं कमला, शाहनवाज, सहदेव मिश्र, बलभद्र नारायण। तो यहां से जो विकल्प आपका जो सही होने वाला है, देखिए यहां पर आप लोग देख लीजिए यहां पर, तो यहां से एक और माने ए और सी सही हो जाएगा, माने कि ए और सी वाला विकल्प आपका टू सही हो जाएगा। यहां पे भी देखिए, मैला आंचल की भाषा परिनिष्ठित हिंदी के व्याकरण की कसौटी पर जगह जगह खरी नहीं उतरती, फिर भी अपने जमाने की यह अत्यंत लोकप्रिय रचना सिद्ध हुई है। इसका कारण यह है कि यहाँ पर आपके चार विकल्प दिए हैं, तो विकल्प देखिए यहाँ पर आपका बी सही जवाब हो जाएगा, बस सही हुआ, परिवेश और पात्रों के अनुरूप यथार्थपरक भाषा का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट है, परिवर्तन ही सृष्टि जीवन है, समय स्त्री और पुरुष दोनों की गेंद लेकर दोनों हाथ से खेलता है। किसका कथन है ये? यह है विकल्प आपका ए धातुसेन। नेक्स्ट है, कविता करना अनंत पुण्य का फल है। किसका कथन है ये? स्कंदगुप्त, मातृगुप्त, वररुचि, चाणक्य। विकल्प बी होगा मातृगुप्त। नेक्स्ट है, स्कंदगुप्त का रचना काल है 1928, 1925, 1924, 1929। तो विकल्प आपका यहां से ये सही जवाब होगा। प्रकाशन, प्रकाशन काल के दृष्टि से प्रसाद जी के नाटकों का सही अनुक्रम है कौन सा है? यहां से आपका चार विकल्प दिए हुए हैं, आप तो देख लीजिए। तो यहां से आपका विकल्प जो है ये बिल्कुल सही जवाब होने वाला है, राज, राजश्री, विशाख, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त।
86 नंबर जो है, धर्म के अंधभक्तों अधभक्तों मनुष्य अपूर्ण है, इसलिए सत्य विकास जो उसके द्वारा होता है अपूर्ण होता है। किसका कथन यह है? विकल्प आपका ये होगा प्रख्यात कृति। यहां पर भी एक यहां पर कथन ही दिए हुए हैं, हिंदी रंगमंच को हिंदी भाषी प्रदेश की सांस्कृतिक पूर्तियों और आकांक्षाओं का प्रतिनिधित्व करना होगा, रंगों और राशियों के हमारे विवेक को व्यक्त करना होगा। उपयुक्त कथन निम्नलिखित में से किस नाटक की भूमिका से संबंध है? विकल्प यहां से स हो जाएगा आषाढ़ का एक दिन नाटक। निम्नलिखित में से आषाढ़ का एक दिन पात्र कौन है? यहां पर यहां पर भी चार विकल्प दिए हुए हैं, यहां पर मिला लीजिए, देख लीजिए, यहां से पहले इसको पढ़ लीजिए, उसके बाद आपको यहां देखिए, यहां देखिए दिया हुआ है, इसमें से कौन सा विकल्प होंगे। तो यहां पर देखिए दंतुल और अनुस्वार, बी और सी वाला ज्यादा करेक्ट है, तो विकल्प आपका टू करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सौंदर्य का यह सहज उपभोग हमारे लिए केवल एक सपना है, यह कथन किसका है? विकल्प आपका यहां से ए हो जाएगा प्रियंगु मंजरी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। अंबिका ग्राम की, अंबिका जो ग्राम की वृद्ध स्त्री, मल्लिका नौकरानी, कालिदास कवि, मातुल, मातुल कवि, मातुल। तो यहां से देखिए, यहां पर ये जो विकल्प है, विकल्प बी आपका गलत है, जो कि सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट है, हरिन साहब का उल्लेख किस नाटक में हुआ है? अंधा युग, सिंदूर की होली, आषाढ़ का एक दिन, आधे अधूरे। तो यहां से आपका विकल्प सी सही होगा, आषाढ़ का एक दिन नाटक। भारत दुर्दशा उपन्यास का पांचवा अंक कहां खुलता है? किताब खानों में, वन के बीचों बीच, शमशान में, इनमें से कोई नहीं। विकल्प आपका ए से जवाब होगा किताब खानों में। भारत दुर्दशा की भाषा शैली के संदर्भ में सही नहीं है। यहां पर भी चार विकल्प दिए हुए आपके पास, तो यहां से बिल्कुल ये संदर्भ में सही नहीं है, संस्कृतनिष्ठ भाषा का प्रयोग। नेक्स्ट है, डिसलॉयल्टी पात्र का संबंध है किस नाटक से? अंधेरी नगरी, भारत दुर्दशा, नीलदेवी, चंद्रावली। तो यहां से विकल्प बी होगा भारत दुर्दशा।
भारत दुर्दशा को भारतेंदु के ने किस नाम से पुकारा है? भारत दुर्दशा को भारतेंदु ने किस नाम से पुकारा है? यहां पर देखिए एक चीज बता रहे हैं, यहां पर यहां पर होना चाहिए था रासक होना चाहिए था। तो यहां से आपका विकल्प ए सही हो जाएगा, नाट्य रासक, या लास्ट से भी लिखा रहेगा, लास्ट से रूप लास्ट से भी लिखा रहेगा तो ये भी सही है। निम्नलिखित में से भारत दुर्दशा का खलनायक का प्रतिनायक कौन है? भारत, भारत भाग, भारत दूषण, भारत दुर्देव। विकल्प डी होगा भारत दुर्देव। नेक्स्ट है, मां कहानी के अनुसार आदित्य को कितने वर्ष की जेल हुई थी? विकल्प आपका यहां से ख सही हो जाएगा, तीन बरस। कानून यही है कि बाप के मरने के बाद जायदाद बेटों की हो जाती है, मां का हक केवल रोटी कपड़ा का है। यह कथन किस कहानी से लिया गया है? मां कहानी, बेटों वाली विधवा कहानी, अलोगेजा कहानी, ईदगाह कहानी। तो विकल्प आपको यहां से बी होगा, बेटों वाली विधवा कहानी। जब जब बड़े भाई साहब फेल होते थे तब तब छोटा भाई क्या होता था? फेल होता था, पास होता था, सप्लीमेंट्री लाता था, खुश होता था। तो यहां पर ख हो जाएगा विकल्प, पास होता था। ईदगाह कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई थी? जमाना, सरस्वती, चांद, हंस। तो यहां से विकल्प आपका स होगा, सी होगा, चांद पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। रघु को अपने परिवार से अलग रख होने के लिए कौन बार बार कहता है? उसकी पत्नी, सौतेली माँ, पिता, सौतेला भाई। विकल्प का हो जाएगा उसकी पत्नी। पंडित चोखेलाल शर्मा किस पत्र के संपादक थे? हिंदुस्तान, आज, नवरस, सैनिक। बिल्कुल ग होगा नवरस। केशव और प्रेमा किस कहानी के पात्र हैं? धिकार कहानी, कायर कहानी, शिकार कहानी, नशा कहानी। तो यहां से विकल्प बी हो जाएगा, कायर कहानी से संबंधित है। हामिद अपनी दादी के लिए क्या लाता है? खिलौना, चिमटा, रबड़ी, मिठाई। तो ये लोहे का चिमटा, विकल्प बी ने ख सही जवाब हो जाएगा। यहां पर जो पंक्ति लिखी हुई है इसका पंक्ति का क्या अर्थ है? आपको यहां पर चार विकल्प दिए हैं, आप लोग पढ़ लीजिए अच्छे से।
विकल्प आपका बी सही जवाब होगा। आचार्य शुक्ल ने लोभ के कितने विषय माने हैं? दो, तीन, चार, पांच। विकल्प आपका ए होगा दो। नेक्स्ट है, शुक्ल जी ने श्रद्धा और भक्ति निबंध में स्थूल रूप से श्रद्धा के कितने भेद बताए हैं? बिल्कुल विकल्प आपका यहां पर तीन आंसर हो जाएगा। बी
इतना हम करा देते इतना टाइम तो
श्रद्धा भक्ति निबंध के अनुसार कौन सा कथन सही नहीं है?
चार बजे
आपके पास चार विकल्प दिए हुए यहां पर, इसमें से एक विकल्प जो होगा वो बिल्कुल गलत है, सही नहीं है, वही आपको छांटना है।
बारह बजे खाएँगे। एक आध रोटी खा लेते हैं तो शरीर नहीं रहता है ना।
तो यहां से 108 का आपका जो होगा विकल्प ए आपका सही जवाब हो जाएगा। ये जो कथन है असत्य है, सही नहीं है उसके बारे में।
तो मन भी जाएगा तो फिर
मूर्ति विधान के लिए कविता में भाषा की किस शक्ति का प्रयोग किया जाता है?
नहीं खाएँगे।
यहां पर भी आपके पास चार विकल्प दिए हुए हैं।
शाम हुआ पाँच छः सात बजे खाना खाना चालू हुआ। खाना खा
विकल्प ए हो जाएगा लक्षणा शक्ति।
पानी उठेंगे तो फिर खाना चाहिए उनका रोटी।
आचार्य शुक्ल का जाति संकेत वाले शब्दों से क्या अभिप्राय है?
नहीं माथा में दर्द दिए ना और छुट्टी में छोड़ देते हैं खाए लो गोली गोली खा लो
विकल्प बी होगा अनेक रूपों व्यापारों के बोधक शब्द।
माथा दर्द है तो क्या करें टाइम लगता
यदि शरीर में कहीं सुई चुभने की पीड़ा हो तो केवल सामान्य दुख होगा, पर यदि साथ ही यह ज्ञात हो जाए कि सुई चुभने वाला कोई व्यक्ति है तो उस दुख की भावना कई मानसिक और शारीरिक वृत्तियों के साथ संश्लिष्ट होकर उस मनोविकार की योजना करेगी जिसे क्रोध कहते हैं। यह वाक्य किस निबंध से संबंधित है? विकल्प डी हो जाएगा, विकल्प डी हो जाएगा भाव या मनोविकार।
जल्दी छोड़िए क्या करें?
नेक्स्ट है, चिंतामणि भाग एक का भाव और मनोविकार संबंधी की पहली निबंध कौन सी है?
डाल दीजिए।
भाव और मनोविकार, श्रद्धा और भक्ति, लोभ और प्रीति, कविता क्या है? यहां से आपका विकल्प ए हो जाएगा भाव और मनोविकार। यहां पर या भी लिखा रहेगा।
चढ़ा के रखो
यहां पर देखिए पंक्ति लिखी हुई है, आप लोग खुद से पंक्ति पढ़ लें। प्रस्तुत पंक्ति किस कविता का है? चार विकल्प है, सूर्य स्मृति, राम की शक्ति पूजा, रामचरितमानस, अयोध्या कांड, कवितावली, उत्तरकांड।
काम
विकल्प बी सही हो जाएगा, राम की शक्ति पूजा। निराला की राम की शक्ति पूजा पर किस रचना का सर्वाधिक प्रभाव था? वाल्मीकि रामायण, कीर्तिवास रामायण, रामचरितमानस, विष्णु पुराण। तो विकल्प यहां से बी होगा, कीर्तिवास रामायण।
खाए में मजा लगता है।
राम की शक्ति पूजा किस पत्र में प्रकाशित हुई थी? सुधा, भारत, मतवाला, आनंद, कादम्बिनी। विकल्प बी होगा भारत। राम की शक्ति पूजा की कथा के कितने सोपान हैं? दो, तीन, चार, पांच। विकल्प डी सही जो होगा पांच। यहां पर भी पंक्ति लिखी हुई है, उन विष पर जो प्रथम चरण तेरा वह जीवन सिंधु तरन। ये जो पंक्ति लिखी हुई है ये किस कविता से संबंधित है? तोड़ती पत्थर, जूही की कली, सोज स्मृति। यहां पर आपका, यहां पर डबल लिखा गया, यहां पर राम की शक्ति पूजा कर लीजिएगा, राम की शक्ति पूजा। तो यहां से विकल्प ये वाला जो होगा करेक्ट हो जाएगा, सरोज स्मृति। जो लोग ये भी करेंगे तो उनके भी सही हो जाएंगे। नेक्स्ट है, कवि ने पुत्री सरोज के विवाह को आमूल नवल क्यों कहा है? विवाह में आत्मीय स्वजन नहीं थे, किसी को आमंत्रित नहीं किया गया था, विवाह के रस्में नहीं हुई थी, उपयुक्त सभी। यहां से आपका जो सही जवाब होगा उपयुक्त सभी।
हमारा घर थोड़ा थोड़ा टाइम कितना
बसंत का, बसंत की प्रथम गीति का अभिप्राय है युवा प्रेम की प्रथम संतान, बसंत ऋतु में गाया गया भोर का गीत, सुख और आनंद के क्षण, विवाह के मधुर क्षण।
हम ही जाना है
तो यहां से विकल्प आपका ए से जवाब होगा युवा प्रेम की प्रथम संतान।
गाड़ी आता है तो हम लोग पार्किंग में
मुझ भागहीन की तू संबल पंक्ति में निराला ने स्वयं को भागहीन क्यों कहा है?
हम बाबू दिए था दोनों के
विकल्प जो दिए हुए हैं, आर्थिक अभावयुक्त जीवन के कारण, संघर्षमय जीवन के कारण, पत्नी की असामयिक निधन के कारण, उपयुक्त सभी। तो यहां से विकल्प डी हो गया उपयुक्त सभी।
पापा वीडियो नहीं करते।
सच है, सच है था चाहता पांडवों का हित मैं समन से, पर दुर्योधन के हाथों में बिका हुआ था तन से। प्रस्तुत पंक्ति कुरुक्षेत्र के किस सर्ग से है? तो यहां से विकल्प सी हो जाएगा चतुर्थ।
दरिया वहाँ छोटा अच्छा नहीं होता।
कुरुक्षेत्र के कथानक का मूल आधार कौन सा ग्रंथ है? महाभारत, रामायण, श्रीमद् भागवत, श्रीमद् भग-, भगवत गीता। तो यहां से विकल्प ए होगा महाभारत। वह कौन रोता है वह पंक्ति में कौन शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है?
तो
विकल्प आपके दिए हुए हैं।
ओकर बाद मम्मी का एक बार मम्मी से चली जाएगी।
तो विकल्प आपका यहां पर सी सही होगा, सत्य युधिष्ठिर।
मम्मी के पास जाएँगे ने तो दीदी मम्मी का
पार्थ मैं जाता पितामह पास हूं पंक्ति किसने किससे कही है?
साधन
अर्जुन ने युधिष्ठिर से, युधिष्ठिर ने अर्जुन से, युधिष्ठिर ने द्रौपदी से, अर्जुन ने द्रौपदी से। विकल्प बी हो जाएगा युधिष्ठिर ने अर्जुन से। नेक्स्ट है, कुरुक्षेत्र की भाषा है खड़ी बोली, ब्रज, अपभ्रंश, अर्धमागधी। विकल्प ए होगा खड़ी बोली। कुरुक्षेत्र में किनके बीच संवाद है? भीष्म युधिष्ठिर, कुंती कर्ण, कृष्ण कर्ण, दुर्योधन कृष्ण। विकल्प आपका ए हो जाएगा भीष्म युधिष्ठिर। यहां पर भी पंक्ति लिखी हुई है और ये जो पंक्ति लिखी हुई है कामायनी के किस सर्ग से है? तो यहां से जो विकल्प सही होने वाला है विकल्प ए चिंता सर्ग। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, ये जो प्रस्तुत, प्रस्तुत पंक्ति कामायनी के किस सर्ग से है? ये भी चिंता, श्रद्धा, आशा, लज्जा। विकल्प डी लज्जा।
एक के बाद पूरा गाना सुनाता
एक सौ उनतीसवें नंबर प्रश्न जो है, छायावादी चेतना को मूर्तिमान करने वाली कृति कामायनी का प्रकाशन कब हुआ था? 1935, 1940, 1938, 1941। विकल्प आपका ए होगा 1935 ईस्वी। भारतीय इतिहास में जल प्लावन की घटना का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है?
दीदी आई थी आज कल एगो मैया रानी
विकल्प आपका यहां से ए सही हो जाएगा शतपथ ब्राह्मण के आठवें अध्याय में।
तो मैया रानी काम
कामायनी कृति पर प्रसाद को कौन सा पुरस्कार मिला? साहित्य अकादमी, ज्ञानपीठ, मंगला प्रसाद पारितोषिक, भारत भारती। तो यहां से विकल्प आपका सी होगा मंगला प्रसाद पारितोषिक।
काम छोड़ ले
यहां पर भी पंक्ति लिखी हुई है, आप लोग पढ़ लीजिए पंक्ति। यह पंक्ति किससे संबंधित है?
तब अब अपने छोड़े जाएँगे।
बढ़िया से।
विकल्प ए होगा सही जवाब, भ्रमरगीत सार।
बिहार
उद्धव जी जी का ज्ञान गर्व किनको देखकर नष्ट हो गया था? यशोदा, नंद बाबा, गोपियों को, कृष्ण।
बिहार
विकल्प सी हो जाएगा गोपियों को।
लेकिन फिर भी रात को
भ्रमर गीत श्रृंगार का कैसा काव्य है?
खाना खा के पढ़ते हैं। बिना खाना खा के नहीं ना पढ़ते हैं सब उतरे अपन अपन हाथे में
विकल्प सी हो जाएगा उपलांब। यद्यपि मथुरा विभव बहुत है, तुम बिन कहूं न सुहाय, कृष्ण ने इस पंक्ति के द्वारा किसे संदेश भेजा है? राधा को, नंद बाबा को, यशोदा मैया को, गोपियों को। विकल्प बी हो जाएगा नंद बाबा को। श्री कृष्ण ने यशोदा मैया से क्या संभाल कर रखने के लिए कहा? बांसुरी, पीताम्बर, मक्खन, गाइए। तो विकल्प ए हो जाएगा बांसुरी। यहां पर भी पंक्ति, प्रस्तुत पंक्ति अयोध्या कांड के किस कांड से है? आप लोग पढ़ खुद लीजिए। लखन राम सीधे सुनी सुरबानी, प्रस्तुत पंक्ति अयोध्या कांड के किस खंड से है? देखिए यहां पर विकल्प दिए हुए आपके पास, श्री राम भरत मिलाप, श्री भरत जी का अयोध्या लौटना, श्री राम भरत संवाद, श्री भरत द्वारा तीर्थ जल स्थापना। विकल्प आपका ए से जवाब होगा श्री राम भरत मिलाप। कौन सी कृति तुलसीदास की काव्य सौष्ठव की दृष्टि से भी उच्च कोटि का महाकाव्य है? रामचरितमानस, कवितावली, गीतावली, हनुमान बाहुक। विकल्प ए हो जाएगा रामचरितमानस। असंगत बताना आपको, विकल्प डी आपका यहां पर सही जवाब होगा। सरस्वती का मंथरा की बुद्धि फेरना, कैकी मंथरा संवाद, प्रजा में खुशी, रामचरितमानस के किस कांड का हिस्सा है? तो अयोध्या कांड, बालकांड, सुंदरकांड, अरण्यकांड। बिल्कुल यह हो जाएगा अयोध्या कांड। यहां पर भी पंक्ति लिखी हुई है, प्रस्तुत पंक्ति जो लिखी हुई है ये उत्तरकांड में से है।
आपके पास जो विकल्प दिए हुए देखिए यहाँ पर चार विकल्प हैं। देखिए आप लोग इसको ऐसे पर अगर जो सही जवाब दे दीजिएगा क्या हो जाएगा, बी विकल्प हो जाएगा। देखिए यहाँ पर आपको चित्रकूट लिखा हुआ तो ये ऐसे समझिए चित्रकूट का वर्णन है। कुछ कुछ ऐसे सेंस पकड़िएगा ताकि आपका आंसर गलत ना हो। विकल्प बी सही जवाब हो जाएगा। कवितावली के किस कांड में कुछ मुक्तों मुक्तकों में तत्कालीन सामाजिक जीवन में आम लोगों की दीनता, अभावग्रस्त तथा उस समय फैली महामारी की का प्रभावशाली प्रभावशाली चित्रण हुआ है? उत्तरकांड, बालकांड, अयोध्या कांड, सुंदरकांड। तो विकल्प आपका यहां से ए सही जवाब होगा उत्तरकांड। तुलसीदास की कौन सी रचना कवित्व सवैया पत्ती के अंतर्गत आती है? कवितावली, रामचरितमानस, गीतावली, हनुमान बाहुक। विकल्प आपका यहां से ए होगा कवितावली। बुद्धदेव बुद्धदेव के बाद भारत में सबसे बड़े लोकनायक तुलसीदास हैं। यह असाधारण प्रतिभा लेकर उत्पन्न हुए, यह कथन है। विकल्प चार दिए हुए हैं, जॉर्ज ग्रियर्सन का, रामचंद्र शुक्ल का, हजारी प्रसाद द्विवेदी का, श्याम सुंदर दास का। विकल्प आपका ए होगा जॉर्ज ग्रियर्सन का। एक सौ पैंतालीसवें नंबर प्रश्न जो है, चिंता सर्ग में कौन सा छंद प्रयोग किया गया है? रोला छंद, सखी छंद, लावनी छंद, आल्हा छंद। तो यहां से विकल्प डी सही जवाब होगा आल्हा छंद। 146 कामायनी में ईड़ा किसका प्रतीक है? तन का, मन का, हृदय का, बुद्धि का। विकल्प डी हो जाएगा बुद्धि का। कौन सी विशेषता कबीर काव्य में नहीं है? नाम स्मरण, निर्गुणोपासना, ईश्वर विश्वास, नारी प्रशंसा। विकल्प डी होगा नारी प्रशंसा। कबीर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? चार विकल्प दिए हुए यहां पर भी। विकल्प आपका बी आपका करेक्ट हो जाएगा, जो कि असत्य कथन है। कबीरदास की मृत्यु कहीं कहां हुई थी? काशी में, मगहर में, बनारस, इलाहाबाद। बिल्कुल सही जवाब दे देंगे मगहर।
क्या खाया नहीं?
कबीर की काव्य रचनाओं का कितना खंड है? 6, 8, 3, 7। विकल्प 3 सही जवाब होगा, 3 खंड। ये था टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज 2 था। अगर आप लोग इसका pdf रखना चाहते हैं फ्यूचर के लिए या इस pdf से टेस्ट लेना चाहते हैं तो आपको 7004501486 पर आपको व्हाट्सएप पर मैसेज करने हैं, जो कि pdf होंगे, पेड pdf होंगे। अभी मैं सोचा हूं कि कम से कम आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज 5 तक आ जाए। आज 2 कंप्लीट हो गया, 3 4 5, 3 और भी मैं कराने का ट्राई करूंगा। ओके, आ, इस प्रकार का जो भी कंटेंट मैं प्रोवाइड कर रहा हूं, अगर कंटेंट अच्छे लग रहे हो तो लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल पर हो नए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video.